हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम class 6 सब्जेक्ट साइंस का assessment worksheet 3 करेंगे। डेट है इसकी 14 सितंबर 2021 और इस असेसमेंट को शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। तो ये आपका असेसमेंट है, यानी इसको आप खुद से सॉल्व करने की ही कोशिश कीजिए। तो आइए देखते हैं इंस्ट्रक्शंस। सबसे पहले इंस्ट्रक्शंस क्या है। Choose the correct option in the given multiple choice questions and darken the circle with pencil और पेन। आपको क्या करना है, पहले ये जो क्वेश्चन है इसे पढ़ना है, उसके बाद जो भी आपको सही आंसर लगता है उसके सामने वाले गोले को इस तरीके से फिल कर देना है। ठीक है, तो आइए देखते हैं। फर्स्ट है which of these material is an insulator. तो हर एक क्वेश्चन देखो, 10 क्वेश्चन पूछे गए हैं, हर एक क्वेश्चन आपका 1 मार्क्स का रहेगा। तो यहाँ पर कौन सा मटेरियल इंसुलेटर है, यानी कि अपने अंदर से इलेक्ट्रिसिटी को पास नहीं होने देता, कॉपर, रबर, आयरन या एल्यूमिनियम। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, रबर। ठीक है, रबर एक इंसुलेटर है। सेकंड क्वेश्चन है electric current flows through the wires from. जो इलेक्ट्रिक करंट होता है वो वायर्स में से कौन से टर्मिनल से फ्लो करता है? Positive terminal to negative terminal, यानी पॉजिटिव से नेगेटिव टर्मिनल की तरफ, नेगेटिव से पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ, पॉजिटिव से पॉजिटिव की तरफ या नेगेटिव से नेगेटिव की तरफ। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। ये सब हम वर्कशीट में कवर अप कर चुके हैं, तो आपको अच्छी तरीके से ये सब समझ आना चाहिए और आ रहा होगा, है ना। थर्ड है a device that breaks the circuit is called. एक ऐसा डिवाइस या तो सर्किट को तोड़ दे वो, या तो उसको जोड़ दे, उसे क्या कहते हैं? बैटरी, बल्ब, स्विच या वायर। तो इसका सही आंसर है सी, स्विच। फोर्थ देखो, sea water is a. Sea water क्या होता है? Insulator, conductor, both insulator and conductor, none of the above. तो इसका आंसर हो जाएगा कंडक्टर। सी वाटर एक कंडक्टर होता है। ठीक है। फिफ्थ है the given symbol is of a, यानी यहाँ पर जो आपको सिंबल दे रखा है ये वाला, ये किसका सिंबल है? ठीक है, तो सेल का, बैटरी का, स्विच का या वायर का। तो इसका सही आंसर है सेल। ठीक है, हमने ये सिंबल भी पढ़े हैं। सिक्स्थ क्वेश्चन है wheat, rice and potatoes are the source of. गेहूं, राइस और पोटैटोज, आलू, चावल और गेहूं किसके स्रोत होते हैं? कार्बोहाइड्रेट के या फिर फैट्स के, प्रोटीन के या विटामिन के। तो इसका सही आंसर पीछे ही रह जाता है, इसका सही आंसर होगा आपका कार्बोहाइड्रेट। ठीक है, तो यहाँ से आप लोग इसका सही आंसर करेंगे कार्बोहाइड्रेट।
ठीक है, तो सिक्स्थ वाले क्वेश्चन का ए सही आंसर है, कार्बोहाइड्रेट सोर्स है वीट, राइस और पोटैटोज का। ओके, नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट है question number seven, pulses are a good source of, यानी जो दाल होती हैं वो किसकी सही सोर्स है, यानी अच्छी सोर्स है। तो दा, देखो दाल में क्या होता है, फैट्स होता है, विटामिन होता है, प्रोटीन होता है या कार्बोहाइड्रेट होता है। तो अगर मैं आपको बताऊं तो विटामिन और प्रोटीन दोनों ही जो है दाल में पाए जाते हैं, लेकिन देखिए यहाँ पर गुड सोर्स पूछा है तो ज़्यादा जो है प्रोटीन आप लोग इसका सही आंसर लगाएंगे क्योंकि ज़्यादा जो है प्रोटीन होता है, ठीक है ना। एट्थ देखो, dash is needed for growth and repair of the body tissues. कौन सी ऐसी चीज़ है जो ग्रोथ और रिपेयर के लिए चाहिए होती है बॉडी को? कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट्स या मिनरल्स। तो ये हमने वर्कशीट में पढ़ा था, इसका आंसर हो जाएगा बी, प्रोटीन। ठीक है, नेक्स्ट है how many terminals are there in one cell. एक सेल में कितने टर्मिनल होते हैं? तो एक पॉजिटिव होता है, एक नेगेटिव होता है, यानी एक सेल में दो टर्मिनल होते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा टू। नेक्स्ट देखते हैं question number tenth, last question है, for healthy vision we need, यानी अच्छी तरीके से हम आंखों से देख पाएँ उसके लिए हमें कौन सा विटामिन चाहिए होता है? Vitamin A, vitamin B, vitamin C या फिर विटामिन डी। तो इसका सही आंसर है ए, विटामिन ए। ठीक है, जो कि हमें कैरेट से भी मिलता है। तो यहीं पर जो है असेसमेंट हो जाता है फिनिश। सो आई होप आपको समझ आया होगा। देख लीजिए इसके आंसर इस तरीके से ये हो जाएगा सेकंड पेज और ये आपका हो जाएगा first page. Okay, so I hope आपको असेसमेंट अच्छा लगा होगा, समझ आया होगा। Thank you.